नमस्कार, मैं अविनाश कुमार झा।
और मैं नीरू पुरी।
हम रोज़ की तरह आज भी चार बजे लेकर के आए हैं आपके लिए फैमिली हैप्पीनेस क्लास। और हर सत्र की शुरुआत हम करेंगे एक छोटी सी माइंडफुलनेस की एक्टिविटी से। तो आइए आगे बढ़ते हैं। सभी एक आरामदायक स्थिति में बैठ जाएं और हो सके तो अपनी कमर सीधी रखें। जिस प्रकार से आप आरामदायक महसूस करें उस स्थिति में आप बैठें। तो चलिए शुरू करते हैं। एक लंबी गहरी सांस लेते हुए हम अपनी आंखें बंद कर लेंगे। यदि आपको अपनी आंखें बंद करने में असहज महसूस हो रहा हो तो आप अपनी आंखें खुली रखते हुए नीचे की ओर भी देख सकते हैं। अब आप अपने वातावरण से आ रही आवाज़ों को सुनने का प्रयास करें, उन पर ध्यान दें। ध्यान दें कौन सी आवाज़ें आ रही हैं, किस ओर से आ रही हैं, आवाज़ें धीमी हैं या तेज हैं, दूर से आ रही हैं या पास से, लगातार या रुक रुक कर। अब आप अपना ध्यान अपनी सांसों पर लेकर आएं। सांस का आना, सांस का जाना महसूस करें। सामान्य रूप से सांस लेते रहें। यदि आपका ध्यान भटक गया हो तो बिना किसी दबाव को महसूस किए उसे वापस अपनी सांसों पर लेकर आएं।
अब आप अपना ध्यान अपनी बैठने की स्थिति पर लाएं और जब सहज महसूस करें अपनी आंखें खोल लें। तो नीरू जी, हमने माइंडफुलनेस तो कर ली है ना, और अब हमें इंतज़ार है आज की एक्टिविटी का, तो उसे कराया जाए।
जी जी, आज हम एक बहुत रोचक गतिविधि लेकर आए हैं और जो बच्चे और हम लोग अक्सर अपने घरों में खेलते ही रहते हैं, तो सांप सीढ़ी का नाम तो आपने सुना ही होगा।
अच्छा, वही लूडो वाला।
जी, लेकिन यहाँ हम बोर्ड पे लूडो की तरह नहीं खेल रहे हैं।
<laughs> अच्छा, हाँ हाँ,
हम केवल और केवल सांप का इशारा करेंगे और सीढ़ी का इशारा करेंगे।
अच्छा, यानी कोई गोटी नहीं खिसक रही होगी कहीं पर, हाँ सही समझ रहा हूँ ना मैं कि कोई गोटी नहीं खिसक रही होगी, कोई पासा नहीं फेंका जा रहा होगा, बल्कि सांप और सीढ़ी का हम केवल इशारा करेंगे।
जी जी बिल्कुल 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 नहीं।
लेकिन इशारा करेंगे किस बात पर?
जी जी आम, जैसे हमारा लक्ष्य होता है सांप सीढ़ी की खेल में कि सौ नंबर तक पहुंचना है फटाफट।
जी।
अब हमने यहाँ अपना लक्ष्य रखा वातावरण को कैसे हम अच्छा बनाए रखें, दूषण प्रदूषण से बचा कर रखें और अपनी सेहत का भी ध्यान रखें।
जी,
दोनों काम करने हैं। और मैं कुछ कथन बोलूँगी, आप उस कथन में छुपा हुआ काम देखेंगे और उस काम के बारे में बताएंगे कि वो काम हमारे लक्ष्य की ओर ले जाने के लिए सीढ़ी बना या वो काम हमारे लक्ष्य से गिराने के लिए सांप बना और आप नीचे आ गए। समझ आ गई बच्चों? समझ आ गई आपको? चलिए तो शुरू करें। चलिए तो मैं पहला कथन बोलती हूँ अपना। पहला कथन है, रोज़ सुबह उठकर नहाकर तैयार होना। आपकी मर्जी है,
रोज सुबह उठकर नहाकर तैयार होना।
आपकी मर्जी है। कोई भी कथन ज़रूरी नहीं है सांप का इशारा दे या सीढ़ी का इशारा दे, आपकी मर्जी है। चलिए, बहुत देर लगाई आपने, बच्चे कर चुके होंगे।
<laughs> चलिए जी,
चलिए दूसरे प्रश्न, दूसरे कथन पे आते हैं हम। पौधों की देखभाल करना। ओके, घर की सफाई करके कूड़ा घर से बाहर फेंकना।
आप बहुत देर लगाते हैं, बच्चे कर चुके होंगे, बच्चे बहुत तेज हैं हमारे। चलिए जी जी,
घर का कूड़ा बाहर फेंकना। घर का कूड़ा बाहर फेंकना, बाहर कहाँ?
चले आगे चलते हैं। <laughs> बच्चों पे छोड़ेंगे जी।
अच्छा चलिए,
कागज के नाव बनाकर पानी में चलाना।
बहुत कठिन सवाल लग रहा है मुझे तो, बहुत सारी बातें जो है मुझे उलझा कर छोड़ दे रही है।
जी जी।
क्या आप भी उलझे हुए हैं? <laughs> देखिएगा, जहां भी उलझन हो वहां घर में चर्चा करने का एक अवसर तो मिल जाता है।
अगला अगला कथन बोले।
चलिए बोलिए, देखते हैं।
फूल तोड़ना।
फूल तोड़ना, हाँ, आप ही सोचिए, आप लोग सोचिए, चर्चा कीजिए, क्योंकि यहाँ चर्चा का खूब अवसर है।
पास की नहर में जाकर अपने घर के मंदिर का बचा हुआ धूप बत्ती अगरबत्ती डाल देना।
यहाँ तो मुझे तो ये लगता है।
चलिए, शुक्र है कहीं आपने जवाब दिया। आ, इसके साथ साथ थोड़ा सा बदलाव लेके आते हैं हम अपने कथनों में।
जी
अब क्योंकि आजकल कोरोना बहुत चल रहा है तो हम इसकी भी चर्चा कर लेते हैं कि आज के कोरोना के माहौल में क्या है जो आपको बचाएगा, आपके लिए सीढ़ी बन जाएगा, और क्या है जो आपके लिए सांप बन जाएगा। ठीक, तो बीस सेकंड तक साबुन से हाथ धोना।
मैं बताऊं?
बताएं।
हाँ,
Good, very good. चलिए अगला, घर के बाहर जाकर आस पड़ोस के अपने मित्रों के साथ खेलना।
आपको क्या लगता है?
जी। छींक आए तो हाथ रख लेना मुंह पर।
हाँ, ये प्रश्न भी सोचने लायक है। हाथ रखने की बात है।
हम्म एक और बात बताएं,
प्रश्न रखिए।
बिना हाथ धोए खाना खाना।
बिना हाथ धोए खाना खाना, बिना हाथ धोए खाना खाना, आपने यही कहा है ना, बिना हाथ धोए, है ना?
जी। जी जी।
धोने की बात है
जी, बहुत सोच में पड़ गया अविनाश जी। आप भी सोचें, चर्चा करें और फिर सही इशारा बताएं।
जी। अगला, हाँ जी,
चलिए आगे बढ़ें, प्रश्नों की चर्चा पर पहुंचे।
हाँ कर सकते हैं
गतिविधि में मज़ा आया? अगर आपको मज़ा आया तो ऐसे ही और कुछ वाक्य लेकर आएं और आपस में अपने परिवार के साथ मिलकर सांप सीढ़ी खेलें। तो चलिए कुछ प्रश्नों पर चर्चा हो जाए।
जी।
हुँ? तो पहला प्रश्न है, जिन बातों पर आपने सीढ़ी का इशारा किया तो ऐसा इशारा आपने क्यों किया?
ये बड़ी अच्छी बात आपने रखी, क्योंकि सामान्यतः हाँ या ना बोलना बड़ा आसान होता है, पर असल में बात तो समझ में तब आती है जब हम ये पकड़ने की कोशिश करते हैं कि ऐसा मैंने क्यों कहा, मतलब हाँ या ना क्यों कहा।
जी जी बिल्कुल
तो कोशिश कीजिएगा कि चाहे आपने सांप की आकृति बनाई हो, चाहे सीढ़ी का इशारा किया हो, पर जो बात आपने रखी है ना, ये हाँ ना का तरीका ही तो था। तो जो
बिल्कुल, दोनों प्रश्न ले लिए अविनाश जी ने, दूसरा अपने आप ही बोल दिया कि सांप का इशारा किया तो क्यों किया, सीढ़ी का इशारा किया तो क्यों किया।
हाँ हाँ तो क्यों किया, उस
तो दोनों चीज़ों पे आप बात करेंगे, चर्चा करेंगे।
चर्चा करें। बिल्कुल बिल्कुल जी जी जी।
आगे बढ़े तो एक टास्क है सबके लिए।
अच्छा, हम्म
वो टास्क ये है कि अब आप अपने लिए कोई लक्ष्य निर्धारित करो। लक्ष्य वातावरण की सुरक्षा भी हो सकता है, ठीक। अब देखो उस लक्ष्य तक पूरा पहुंचने के लिए आपको अपने लेवल पर क्या क्या प्रयास करने पड़ेंगे।
तो वो लक्ष्य कोई अपनी जिंदगी का कोई व्यक्तिगत मामला भी तो हो सकता है।
बिल्कुल हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है,
हाँ, तो अपनी जिंदगी के व्यक्तिगत मामले की बात हो या सामाजिक मामले की बात हो, एक लक्ष्य निर्धारित करें, है ना, यही आपका कहना है।
बिल्कुल हो सकता है जी, बिल्कुल हो सकता है, बिल्कुल बिल्कुल हो सकता है। जी जी जी।
और लक्ष्य निर्धारित करने के बाद फिर क्या करें?
लक्ष्य निर्धारित कर दिया, उसके बाद ये जांचेंगे कि उसके लिए क्या क्या प्रयास आपको करना है।
मतलब लक्ष्य निर्धारित किया, फिर हमने उसके बाद यदि मैं एक शीट के हिसाब से देखूं, एक कागज़ पे लिखने के हिसाब से देखूं, तो मैं पहले लक्ष्य लिख लूं, है ना, उसके बाद फिर मैं ये देखूं कि उसके क्या क्या करना पड़ेगा वो लिखूं।
जी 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 हम्म बिल्कुल, कि मुझे क्या क्या करना पड़ेगा। जी, याद रखिएगा ये कोई सांप सीढ़ी का खेल नहीं है कि पासा फेंकेंगे, नंबर आएगा और सौ तक पहुंचेंगे।
हाँ हाँ हाँ, हम्म, मतलब भाग्य की बात नहीं है, है ना, प्लान करना होगा, प्रयास करना होगा।
जी जी, प्रयास करना पड़ेगा।
तो फिर उसका अगला चरण क्या होगा, अगला काम क्या होगा?
एक और इसके साथ जुड़ा हुआ ही टास्क है कि आपको ये भी देखना पड़ेगा कि इस कार्य को पूरा करने में, उस लक्ष्य तक पहुंचने में आपके रास्ते में किस प्रकार की बाधाएं आ सकती हैं, क्योंकि जब भी हम कोई लक्ष्य की बात करते हैं तो बाधाओं को भी पहले से हमें समझ लेना चाहिए।
हम्म
जब हम बाधाओं को समझ लेते हैं तो हम ये भी देखने की कोशिश करते हैं कि उन बाधाओं से पार कैसे पाएंगे।
ठीक है
तो तीसरी बात उसी से जुड़ी है कि इन बाधाओं से पार पाने के लिए आपको किस किस की सहायता की ज़रूरत पड़ेगी, यानी कौन कौन आपकी उसमें मदद कर पाएगा कि आप अपने लक्ष्य तक पहुँचें और रुकावटों से पार पा लें।
जी।
तो प्रश्न तो यहीं ख़त्म होते हैं और अंत में एक बात मैं कहना चाहूँगी इस खेल के ऊपर कि सांप सीढ़ी का खेल तो हम सभी खेलते हैं और उसमें हार जीत होती है।
जी।
कोई व्यक्ति पहुंच जाता है सौ पर, वो जीत जाता है और वो खुश होता है, और कोई हार जाता है और वो दुखी हो जाता है। हमारे इस खेल में कोई हार जीत का मामला नहीं है। तो आप सभी खुश हुए या नहीं खुश हुए, जांच के देखेंगे और इस तरह के और खेल जो हैं बनाने की कोशिश करेंगे जिसमें हार जीत के मामले ना आए हों।
क्या बात है, मतलब खेल लेकिन हार जीत की बात ना हो, यानी मज़ा भी आ रहा हो पर उसमें ऐसा ना हो कि एक को मज़ा आ रहा है या एक ने कुछ हासिल किया उसे ऐसी फीलिंग पहुंच रही है और दूसरे ने कुछ खो दिया उसे ऐसा लग रहा है।
जी बिल्कुल, जी जी बिल्कुल,
तो ऐसे खेल भी ढूंढते रहिएगा जिन खेलों में कोई हार जीत की बात ना हो, हर व्यक्ति वहाँ एंजॉय कर रहा हो, हर व्यक्ति मज़े से उस वक्त को जी रहा हो, है ना?
जी जी जी।
क्या बात है
तो चलिए अब हम अपने सत्र का समापन करते हैं दो मिनट के लिए शांत बैठकर।
जी।
तो आप चाहें तो आंखें बंद रखें या खुली रखें, आपकी इच्छा है। आप दो मिनट के लिए शांत बैठेंगे और इस सत्र में हमने जो भी किया, आपके जो भी विचार और भावनाएं आए, उनके ऊपर मनन करेंगे।
जी। जाने से पहले आपको याद दिला दें कि जो भी आपके अनुभव हैं यदि आप हमसे साझा करना चाहते हैं तो हैप्पीनेस दिल्ली के फेसबुक और ट्विटर अकाउंट पर जा कर के हमें बता सकते हैं। साथ ही यदि कुछ और जानने की इच्छा हो दिल्ली के हैप्पीनेस क्लास के बारे में तो उसके लिए आप हमारा एक ब्लॉग है जिस पर आप पहुंच सकते हैं, happiness Delhi dot blogspot dot com. यहाँ आप पहुँचें, आपको बहुत सारी सामग्री मिलेगी, पढ़ें और आगे बढ़ें। नमस्कार, फिर मुलाकात होगी।